राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया हूं। दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्टार्ट विद Aditya में। दोस्तों सीटेट के जो एग्ज़ाम है वो सिर्फ एक महीना बचा है, 21 तारीख को आपका एग्ज़ाम है। दोस्तों अभी भी अब समय बिल्कुल भी नहीं बचा है, जल्दी से जल्दी PYQ को सॉल्व करना शुरू कर दो। और वह उसी लिए दोस्तों मैं आपकी आपकी जूनियर लेवल जूनियर लेवल की जो है वो प्लेलिस्ट चल रही है, और ये जो है दोस्तों आपके लिए मैं प्राइमरी लेवल की भी एक प्लेलिस्ट लेके आया हूँ। प्राइमरी के सारे मैं आपके PYQ के सेट करा दूंगा, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। और दोस्तों आपने देखा होगा मैथ्स के लिए आपके सौरभ सर जो हैं वो कितनी बढ़िया क्लास लेके आए हैं, कितने अच्छे से उन्होंने एक्सप्लेन किया है कि अगर आप उस क्लास को देख लेंगे तो आपके मैथ्स जो हैं दोस्तों वो आपके बिल्कुल भी कवर हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो देरी ना करते हुए दोस्तों आप सीटेट के चलिए। तो अगर दोस्तों अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करते रहा करें दोस्तों। तो सबसे पहले ये आप यहाँ देख सकते हैं केंद्रीय शिक्षक शिक्षक पात्रता सीटेट परीक्षा 2022, जो कि दोस्तों ये परीक्षा हुई थी 2023 में, लेकिन 22 इसका नाम था। जैसे ये 2023 है, परीक्षा होगी 2024 में। तो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र सीडीपी की दोस्तों यहाँ प्रश्न है। तो चलिए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। सीडीपी का पहला प्रश्न है दोस्तों, while at times, English Hindi दोनों में है दोस्तों। चलिए, अनेक स्थितियों में विकास के विभिन्न क्षेत्र मानवीय क्षमताओं की व्याख्या करने में परस्पर प्रतिच्छेद करते हैं, तथापि विकास का कौन सा क्षेत्र प्रत्यक्ष रूप से बौद्धिक योग्यताओं जैसे कि समस्या समाधान, समालोचनात्मक चिंतन और तार्किक की स्पष्टता चर्चा करता है? शारीरिक, गत्यात्मक, सामाजिक और संज्ञान संज्ञानात्मक। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है वो है संज्ञानात्मक। अनेक स्थितियों में विकास के विभिन्न क्षेत्रों मानवीय क्षमताओं की व्याख्या करने में परस्पर प्रतिच्छेद करते हैं, तथापि विकास का संज्ञानात्मक क्षेत्र प्रत्यक्ष रूप से बौद्धिक योग्यताओं जैसे कि समस्या समाधान, सम, समालोचनात्मक चिंतन और तार्किक की स्पष्टता चर्चा करता है। संज्ञानात्मक विकास से तात्पर्य बालक की मानसिक क्षमताओं, बुद्धि, चेतना, विचार तथा समस्या समाधान के विकास से होता है, जो शैशवावस्था से ही प्रारंभ हो जाता है। यह एक सतत विकासात्मक विकासात्मक प्रक्रिया है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, विकास से की ओर बढ़ता है, सिर से पैर की ओर, जटिल से सरल की ओर, भ्राम से केंद्र की ओर और विशिष्ट से सामान्य की ओर। तो दोस्तों है विकास सिर से पैर की ओर। ठीक है, चलिए, विकास सिर से पैर की ओर बढ़ता है। विकास का यह सिद्धांत मस्तकाधोमुखी सिद्धांत कहलाता है। इस सिद्धांत के अनुसार बच्चा पहले सिर, फिर हाथ और पैर पर नियंत्रण हासिल करता है, अर्थात पहले दो महीने में सिर और चेहरे की गतिविधि पर नियंत्रण से बाल्यावस्था का विकास होता है। अगले कुछ महीने में वे अपनी बाहों का उपयोग करके स्वयं को ऊपर उठाने में सक्षम होता है और फिर पैरों को उंगली पर नियंत्रण हासिल करने लगते हैं और दिन प्रतिदिन रेंगने, चलने, कूदने व चढ़ने में सक्षम हो जाते हैं। दोस्तों आपको पता होगा जैसे छोटे बच्चे होते हैं तो सबसे पहले उनका सिर स्थिर होता है, उसके बाद हाथ, उसके बाद पैर, सबसे बाद में वो चलना सीखता है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, प्रारंभिक बाल्यावस्था के दौरान समाजीकरण का प्राथमिक कारक है और समाजीकरण का द्वितीय कारक है। आइए देखते हैं, आपके ऑप्शंस हैं ए मास मीडिया फैमिली, जनसंचार माध्यम परिवार, विद्यालय परिवार, परिवार विद्यालय और मुद्रित माध्यम जनसंचार माध्यम। तो सी जो है दोस्तों वो आपका सही उत्तर है और सी है आपका दोस्तों परिवार और विद्यालय। प्रारंभिक बाल्यावस्था के दौरान परिवार समाजीकरण का प्राथमिक कारक है, क्योंकि बाल्यावस्था के प्रारंभिक पाँच वर्षों में परिवार ही बालक के सीखने की प्रक्रिया में अहम भूमिका का निर्वहन करता है, जिसमें माता-पिता बालक के प्रारंभिक शिक्षक होते हैं, जो कि प्राथमिक तौर पर आचरण, सभ्यता, सांस्कृतिक भाषा तथा नैतिक गुणों का ज्ञान देते हैं। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, जीन पियाजे दोस्तों जरूर आएंगे, आप कोहलर जरूर आएंगे, कोहलर, जीन पियाजे, इन सबको जरूर पढ़ लें, क्योंकि ये आपका पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो, प्राइमरी हो चाहे जूनियर हो, सब में ये आएंगे। जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार अगर एक स्कीम संतुष्ट परिणाम नहीं देता है तो उत्पन्न होता है अनुकरण, असंतुलन, संरक्षण और विकास का समीपस्थ क्षेत्र। तो दोस्तों सही उत्तर है असंतुलन फिर उत्पन्न होता है। जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार अगर एक स्कीम संतुष्ट परिणाम नहीं दे रहा तो असंतुलन उत्पन्न होता है। जैसे यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं, जीन पियाजे ने अपने सिद्धांत के चार प्रमुख अवस्था का वर्णन किया है। संवेदी गामक अवस्था जीरो से दो वर्ष और पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात वर्ष और अमूर्त औपचारिक संक्रियात्मक सात से ग्यारह वर्ष। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बच्चे किस अवस्था से वस्तु स्थायित्व समझना आरंभ कर देते हैं? ए है संवेदीगामक, बी है पूर्व संक्रियात्मक, सी है मूर्त संक्रियात्मक और डी है औपचारिक संक्रियात्मक। तो ए आपका सही उत्तर है दोस्तों संवेदीगामक। ठीक है दोस्तों, चलिए अब यहाँ पे हम अवस्था देख लेते हैं। अभी मैंने आपको यही पढ़ाया था, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बच्चे संवेदीगामक अवस्था से वस्तु स्थायी समझना आरंभ कर देते हैं। जैसे अवस्था जीरो से दो वर्ष, उपलब्धि क्या होती है? वस्तु स्थायित्व, लक्ष्योन्मुखी व्यवहार का उद्भव। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष मैंने आपको बताया था, और इसमें उपलब्धि क्या होती है? आत्मकेंद्रितता, काल्पनिक खेल, प्रत्यक्ष बोध का विकास। <clears throat> माफ करिएगा दोस्तों, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष, परीक्षण क्रमबद्धता, वर्गीकरण, मूर्त तार्किक चिंतन और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था ग्यारह से पंद्रह वर्ष, अमूर्त तार्किक चिंतन, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। रमन के सम्मुख हेंज की दुविधा प्रस्तुत की गई, उसने प्रतिक्रिया व्यक्त की है। हेंज को पैसा नहीं चुराना चाहिए क्योंकि चोरी करना अपराध है और ऐसे करने से समाज में अव्यवस्था पैदा होगी। वर्तमान में रमन नैतिक विकास की किस अवस्था में है? तो रमन जो है आज्ञाकारिता और दंड अभिविन्यास की, यांत्रिक उद्देश्य अभिविन्यास और अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास और कानून एवं व्यवस्था अभिविन्यास। तो दोस्तों डी आपका सही उत्तर होगा क्योंकि पैसे चुराने की बात हो रही है तो यहाँ पे कानून एवं व्यवस्था अभिविन्यास होगा। चलिए इसमें स्तर भी हैं चार, देखिए कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत के तीन स्तर तथा छह सोपान निम्नवत हैं। स्तर पूर्व लौकिक स्तर चार से दस वर्ष, अवस्था एक सजा या आज्ञा पालन अभिविन्यास। इस अवस्था में बालक नियम तोड़ने से बचता है, वह सोचता है कि यदि यदि मैंने यह कर दिया तो दंड पाऊंगा। दूसरा होता है लौकिक स्तर दस से तेरह वर्ष, अच्छा लड़का अच्छा लड़की अभिविन्यास। इस अवस्था में बालक यह सोचता है कि नकल कर लूंगा तो पास हो जाऊंगा तो मम्मी पापा खुश हो जाएंगे। ठीक है, और पश्च लौकिक स्तर तेरह वर्ष से अधिक तो अवस्था है सामाजिक संविदा अभिविन्यास। इस अवस्था में बालक यह सोचता है कि मैं चोरी कर लूंगा यदि तत्कालीन परिस्थिति की आवश्यकता हो, जिसका मूल आधार सामाजिक भलाई होता है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, लेव वायगोत्स्की, ये दोस्तों जरूर आएगा, लेव वायगोत्स्की का प्रश्न जरूर आएंगे, जीन पियाजे के आएंगे, कोहलर सिद्धांत, इनको पढ़ लीजिए। ये अगर आपने पढ़ लिए आपके आधे प्रश्न वैसे ही हो जाएंगे। लेव वायगोत्स्की के विचारों के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सही है? Social isolation contributes to learning, सामाजिक पृथक्कीकरण अधिगम में योगदान देता है, बच्चे दूसरों के सहयोग के बिना सर्वाधिक अच्छी तरह से सीखते हैं, संकेत और मदद अधिगम की गति में अवरोध पैदा करते हैं, सांस्कृतिक उपकरण अधिगम की प्रक्रिया में योगदान देते हैं। तो डी आपका सही उत्तर है दोस्तों, सांस्कृतिक उपकरण अधिगम की प्रक्रिया में योगदान देते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, लेव वायगोत्स्की के अनुसार शिक्षण अधिगम की निम्न में से कौन सी विधि अधिगम को सुन्नत करती है? चलिए दोस्तों आइए देखते हैं। निष्क्रिय अनुकरण, सहभागी अधिगम, व्याख्यात्मक व्याख्यात्मक शिक्षण और है आपका उद्दीपन प्रतिक्रिया अनुकूलन। तो बी जो है दोस्तों वो आपका सही उत्तर है, सहभागी अधिगम। लेव वायगोत्स्की के अनुसार शिक्षण अधिगम में सहयोगी अधिगम वह विधि है जो अधिगम के समुन्नत करती है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा किसकी अनुशंसा करती है?
मानकीकृत पाठ्यचर्या, पुरस्कार और दंड का इस्तेमाल, व्यक्तिगत भिन्नताओं पर ध्यान देना और योग्यता के सत्तावादी मत का विकास करना। तो सी जो है दोस्तों वो आपका सही उत्तर है, व्यक्तिगत भिन्नताओं पर ध्यान देना। ठीक है दोस्तों, व्यक्तिगत भिन्नताओं पर ध्यान देना। बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति में शिक्षा का केंद्र बिंदु बालक शिक्षार्थी होता है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, हावर्ड गार्डनर के बुद्धि के सिद्धांत के अनुसार बुद्धि ए है कि सभी बच्चों में एक समान स्तर होते हैं, एक सामान्य योग्यता है जिसका कोई जैविकीय आधार नहीं है, जन्म से ही स्थिर है और इस पर परिवेशीय कारकों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, और है प्रकार की होती है और व्यक्तियों के पास विभिन्न प्रकार की बुद्धि के विभिन्न स्तर होते हैं। तो डी आपका सही उत्तर है, कई प्रकार की होती है और व्यक्तियों के पास विभिन्न प्रकार की बुद्धि के विभिन्न स्तर होते हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पे हावर्ड गार्डनर ने कुल नौ प्रकार की बुद्धि का वर्णन किया है। तार्किक गणितीय, भाषाई बुद्धि, स्थानिक, शारीरिक गणित, गतिक, सांगीतिक बुद्धि, पारस्परिक बुद्धि, अंतर्व्यक्तिगत बुद्धि और प्रकृतिवादी और अस्तित्ववादी बुद्धि। तो अब चलिए आपके असर्शन, अभिकथन और तर्क हैं। तो अभिकथन है अधिगम का सामाजिक रचनावादी सिद्धांत अधिगम प्रक्रिया को सहज सुगम बनाने के लिए कक्षा में मुद्रित समृद्ध परिवेश के सृजन पर बल देता है। और तर्क है भाषा विकास में विद्यालय के परिवेश की कोई भूमिका नहीं है और भाषा विकास पूरी तरह से जैविकीय परिपक्वता पर निर्भर होता है। तो सही विकल्प चुनना है। इनके जो विकल्प हैं दोस्तों वो हमेशा समान रहते हैं। कैसे? ए और आर दोनों सही है, आर एक ही सही व्याख्या करता है। ए और आर ए और आर एक सेकंड, ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर एक ही सही व्याख्या नहीं करता। और एक ये होता है ए सही है लेकिन आर गलत है, ए और आर दोनों गलत है। तो आपका सही उत्तर है दोस्तों ए सही है, आर गलत है। लड़के बहुत शक्तिशाली और कठोर होते हैं तथा लड़कियां नरम और संवेदनशील होती हैं। इस तरह के कथन को बढ़ावा देता है जेंडर समानता, जेंडर समता, जेंडर सशक्तिकरण और जेंडर रूढ़िवादिता। तो डी आपका दोस्तों सही उत्तर है, जेंडर रूढ़िवादिता। लड़के बहुत शक्तिशाली और कठोर होते हैं तथा लड़कियां नरम और संवेदनशील होती हैं। इस तरह के कथन जेंडर रूढ़िवादिता को बढ़ावा देते हैं। जेंडर रूढ़िवादिता अपेक्षाकृत स्थिर। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, बच्चों की स्वीकृति अधिगम शैलियों में व्यक्तिगत भिन्नताओं को किस प्रकार से संबोधित नहीं किया जाना चाहिए? तो आपका सही उत्तर है दोस्तों डी, उनका बहुविध तरीकों से नामीकरण, लेबलिंग का पृथक्कीकरण करके। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, आकलन करने का मुख्य कारण है विद्यार्थियों में परीक्षा के प्रति भय पैदा करना, अधिगम को अनुकूलात्मक बनाने के लिए विद्यार्थियों की खूबियों और चुनौतियों की पहचान करना, विद्यार्थियों के निष्पादन के अनुसार उन्हें आगे की कक्षा में प्रोन्नत करना। दोस्तों बी आपका सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है आपका, आप अपने विद्यार्थी में समालोचनात्मक समालोचनात्मक चिंतन को समुन्नत करना चाहते हैं, ऐसा करने के लिए आप निम्न में से किन कौशलों का संवर्धन करना चाहेंगे? अभिसारी चिंतन, स्वचिंतन, प्रतिबिंबन, कठन कंठस्थीकरण, निष्क्रिय अनुकरण। तो दोस्तों बी जो है वो आपका सही उत्तर है, स्वचिंतन प्रतिबिंबन। ठीक है, स्वचिंतन प्रतिबिंबन। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, विद्यालयों में सुविधा वंचित पृष्ठभूमि में आने वाले बच्चों का निम्न स्तरीय निष्पादन किस ओर संकेत करता है? विद्यालय सभी विद्यार्थियों की आवश्यकताओं की ओर ध्यान देता है, उनके माता-पिता शिक्षा का महत्व नहीं समझते, विद्यालय सभी बच्चों की आवश्यकता एवं योग्यताओं को संबोधित नहीं कर पाते, और यह बच्चों को सामाजिक परिवेश बच्चों के अधिगम के लिए पूरी तरह से उत्तरदायी है। तो दोस्तों सी जो है वो आपका सही उत्तर है और सी है विद्यालय सभी बच्चों की आवश्यकता एवं योग्यताओं को संबोधित नहीं कर पाते। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। विकलांगता व्यक्तिगत और सामाजिक कारकों के बीच बाधित अंतक्रियाओं का परिणाम है। विकलांगता का कौन सा प्रतिमान इस दृष्टिकोण को समर्थन देता है? चिकित्सीय, दानशीलता, सामाजिक और मानवीय अधिकार। तो दोस्तों आपका जो सही उत्तर है वो है आपका सी। ठीक है, विकलांगता व्यक्तिगत और सामाजिक कारकों के बीच अंतक्रिया परिणाम देता है। विकलांगता का सामाजिक प्रतिमान इस दृष्टिकोण को समर्थन देता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। श्रवण बाधित वाले विद्यार्थियों के सफल समावेशन को सुनिश्चित करने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए? जानकारी प्रस्तुत करने के लिए व्याख्यान विधि का अतिशय रूप से प्रयोग, अधिगम के आकलन के लिए मौखिक परीक्षणों का प्रयोग, कक्षा में सांकेतिक भाषा के प्रयोग का निषेध, और है आपका यह सुनिश्चित करना कि मौखिक संप्रेषण दृश्यात्मक प्रस्तुतिकरण के साथ पूरित हो। तो डी जो है दोस्तों वो आपका सही उत्तर है, डी है श्रवण बाधित वाले विद्यार्थियों में सफल समावेशन को सुनिश्चित करने के लिए अध्यापक को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि मौखिक संप्रेषण दृश्यात्मक प्रस्तुतिकरण के साथ पूरित हो, क्योंकि श्रवण बाधित बालक लगभग पाँच फीट की दूरी पर हो रही सामान्य बातचीत को सुन पाने में कठिनाई महसूस करते हैं। अंतर्दृश्यात्मक प्रस्तुतिकरण के द्वारा सहज पूर्ण अध्ययन कर पाएंगे, जबकि मौखिक संप्रेषण सुनने में अक्षम होने के कारण उनके समावेशन में बाधा उत्पन्न करेगा। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, मेधावी प्रतिभाशाली बच्चों में किस तरह की संभावना है? दोस्तों ये प्रश्न बार बार रिपीट हो रहे हैं। मैंने पेपर टू की जो प्लेलिस्ट कराई है उसमें भी ये प्रश्न थे। मूल बातों की सहज समझ का अभाव होता है, सहपाठियों की तुलना में काफ़ी धीमी गति से प्रतिक्रिया देते हैं और यदि कार्य चुनौती भरा है तो उस काम को तुरंत छोड़ देते हैं और है खोजने के प्रति इच्छा व्यक्त करते हैं। तो डी आपका सही उत्तर है, मेधावी प्रतिभाशाली बच्चों में समाधान खोजने के प्रति इच्छा व्यक्त करते हैं। टर्मन के अनुसार प्रतिभाशाली बालक वह है जिसकी बुद्धि 140 से अधिक होती है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया करें। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान attention deficit hyper activity disorder वाले विद्यार्थी के लिए चुनौती प्रस्तुत करेगा? तो लिखित प्रदत्त कार्यों के लिए सहायक प्रौद्योगिकी तय, सुगम्य पहुंच और विभिन्न संवेदों का उद्दीपन और है प्रदत्त कार्यों को छोटे-छोटे प्रबंधीय समूहों में प्रस्तुत करना और बिना किसी अंतराल के लंबी अवधि वाले व्याख्यान। बिना किसी अंतराल के लंबी वाले व्याख्यान आपका सही उत्तर है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है आपका अभिकथन है, अध्यापक को अपने विद्यार्थियों को सहयोगात्मक अधिगम में सहयोग करने, समूह कार्य करने और सक्रिय रूप से भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। तर्क है, अधिगम एक सामाजिक गतिविधि है और विद्यार्थियों को सामूहिक रूप से ज्ञान सृजन करना चाहिए। तो दोस्तों आपका सही उत्तर है यहाँ पे, विकल्प मैंने आपको बताए थे समान रहते हैं, तो आपका सही उत्तर है ए। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। चलिए दोस्तों, शिक्षण अधिगम की निम्न में से कौन सी विधि ज्ञान के सृजन में विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका को महत्व नहीं देती? व्यवहार अनुकूलन, सहपाठी सहभागिता, अन्वेषण अधिगम और पारस्परिक शिक्षण। तो दोस्तों ए आपका सही उत्तर है व्यवहार अनुकूलन। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। विद्यार्थी किसके द्वारा बेहतर और प्रभावशाली तरीके से सीखते हैं? निष्क्रिय अनुकरण, पुरस्कार और दंड, जिज्ञासा और अन्वेषण और कठिनस्थीकरण। तो दोस्तों सी उत्तर है आपका जिज्ञासा और अन्वेषण। विद्यार्थी जिज्ञासा अन्वेषण बेहतर और प्रभावशाली तरीके से सीखते हैं क्योंकि अन्वेषण विधि में छात्र सक्रिय होकर ज्ञान की खोज करता है। निम्न में से कौन सा विद्यार्थियों के समस्या समाधान कौशलों के विकास में बाधक है? अनुरूपक चिंतन, कार्यात्मक स्थिरता और बहुविधि तरीकों से प्रश्नों का प्रस्तुतिकरण और प्रासंगिक सूचनाओं पर केंद्रित होना। तो दोस्तों बी आपका सही उत्तर है प्राकार्यात्मक स्थिरता। दोस्तों मैं आपको एक और बात बता दूं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और आप सिर्फ यही वीडियो देख रहे हैं तो आप पेपर वन टू की भी प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जूनियर लेवल वाले की। पेपर वन की आपकी पूरी प्लेलिस्ट बन जाएगी। जब तक दोस्तों आपका एग्ज़ाम होगा आपको लगभग मैं पचास से साठ PYQ के सेट करा दूंगा और प्रैक्टिस सेट भी करा दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को पे बने रहिए, वीडियो को एंड तक देखिए। अभी मैं आपकी ये सीडीपी की क्लास डाल रहा हूँ, मेरे पास हिंदी, इंग्लिश, आपकी सोशल, मैथ सब कुछ है, तो आपके लिए वो सब कुछ प्रोवाइड कराई जाएगी। विद्यार्थियों द्वारा ग्रहित वैकल्पिक अवधारणाएं अध्यापकों द्वारा किस प्रकार संबोधित की जानी चाहिए? तो वो हैं वैकल्पिक अवधारणाओं की कोई चर्चा किए बिना अनदेखी की जानी चाहिए। विद्यार्थियों को किसी भी प्रकार की वैकल्पिक अवधारणाओं साझा करने की अनुमति नहीं देनी चाहिए। विद्यार्थियों को अपने विचार साझा करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए और इन पर समग्रता में चर्चा करनी चाहिए। विद्यार्थियों को वैकल्पिक वैकल्पिक अवधारणाओं पर विचार करने के लिए दंड मिलना चाहिए। तो सी जो है दोस्तों वो आपका सही उत्तर है और सी आपका हो जाएगा विद्यार्थियों को अपने विचार साझा करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए और इन पर समग्रता में चर्चा करनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भ्रम अभिप्रेरणा का उदाहरण है? जिज्ञासा को संतुष्ट करने के लिए अधिगम, समझ को समुन्नत करने के लिए अधिगम, नगद पुरस्कार पाने के लिए अधिगम और किसी कौशल में निपुणता प्राप्त करने के लिए अधिगम। तो सी जो है दोस्तों वो आपका सही उत्तर है, नगद पुरस्कार पाने के लिए अधिगम। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। साइमा अपनी असफलता के लिए योग्यता में कमी को उत्तरदायी ठहराती है और योग्यता को एक स्थिर रूप की तरह मानती है। बार बार असफलताओं का होना उसमें किस प्रकार की भावना का विकास करेगा? जिज्ञासा, असहायता का सीखा हुआ भाव, गर्व और आशा। तो बी होगा आपका असहायता का सीखा हुआ भाव। साइमा अपनी सफलता के लिए योग्यता में कमी को उत्तरदायी ठहराती है और योग्यता को एक स्थिर रूप की तरह मानती है। बार बार सफलता का होना उसमें असहायता का भाव, सीखा हुआ भाव का विकास करेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, आप अपने विद्यार्थियों को कुछ जानकारी याद करवाना चाहते हैं, इस उद्देश्य के लिए आप किस युक्ति से बचना चाहेंगे? आप उन्हें निष्क्रिय रूप से कई बार दोहराने के लिए कहेंगे, उनके पूर्व ज्ञान से समर्थता जोड़ेंगे और ज्ञान और वास्तविक जीवन की समस्याओं में लागू करने के अवसर देंगे, और है आपका उस अवधारणा हेतु उदाहरण और गैर उदाहरण प्रस्तुत करेंगे। तो दोस्तों ए जो है वो आपका सही उत्तर है। ए है आपका आप उन्हें निष्क्रिय रूप से कई बार दोहराने के लिए कहेंगे। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, स्कूली माहौल, अनुवांशिकता, सांस्कृतिक संदर्भ, अध्यापिका का शिक्षा शास्त्र। तो आपका बी सही उत्तर है, बी है अनुवांशिकता। अधिगम को प्रभावित करता है अनुवांशिकता। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अधिगम किसके द्वारा नकारात्मक रूप से प्रभावित होता है? अध्यापिका द्वारा प्रदान पाठ, निराशा की भावना, विद्यालय का मुद्दे समृद्ध परिवेश और विद्यार्थियों की जरूरत अनुसार व्यक्तिगत रूप से दिए रहे अनुदेशन। तो दोस्तों बी जो है वो आपका सही उत्तर है। निराशा वह संवेग है जो अधिगम की दिशा में छात्रों पर नकारात्मक प्रभाव डालता है। निराशा अच्छी सफलता को उम्मीद करने का कोई कारण नहीं देती है, जिससे कि छात्रों का मनोबल घटित है और यह शिक्षार्थियों के संज्ञानात्मक उपागम को प्रभावित करती है, जिससे वे अधिगम में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपके सीडीपी के क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। आगे आपका मैथ स्टार्ट है और मैथ, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत जो है वो दोस्तों आपकी मैं अगली वीडियो में कराऊंगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को पूरी देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करते रहा करें दोस्तों। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। राधे राधे, धन्यवाद।